हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो। आज मैं आपको पफ वाली आस्तीन की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताने वाली हूँ। ये ऑर्गेन्जा कपड़ा है। देखिए ये कपड़ा हमारा। अब इसे हम इस प्रकार से ओपन करेंगे। अब हम कपड़े के बीच में से कटिंग कर लेंगे। एक कपड़ा हम हटा लेंगे। कपड़े को हम इस प्रकार से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम हल्का सा कट लगा लेंगे। इधर से भी हम दोनों सेंटर में कट लगा लेंगे। ये कम से कम छब्बीस इंच का कपड़ा है। ये देखिए बीच में सेंटर में हमें, और यहाँ पर हम एक इंच की दूरी पर मार्किंग कर लेंगे। हम प्लेट्स लेंगे जो बनाते जाएंगे, एक इंच की लेंगे। एक इंच में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, एक्स्ट्रा भी हो सकता है। ऐसे हमें दोनों हाथों से पकड़ना है और दबाकर रखना है, क्योंकि ऑर्गेन्जा कपड़ा बहुत ज़्यादा फिसलता है। ऐसे ही हमें अंगूठे से दबा के रखना है और फिर उंगलियों के ऊपर वापस से अंगूठा रखना है। ऐसे हम टोटल पांच प्लेट्स बनाएंगे। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा हो तो आप इससे ज़्यादा भी बना सकती हैं। एक एक प्लेट्स हमें इस प्रकार से लेते जाना है। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। देखिए हमने पूरी पांच प्लेट्स बना ली है और अब हम यहाँ पर पिनअप कर लेंगे। सिलाई हम बाद में लगाएंगे। अब हम दूसरे साइड में भी सेम इसी प्रकार से करेंगे। यहाँ पर भी हम एक इंच की दूरी या उससे थोड़ी सी ज़्यादा भी हो सकती है, हल्की सी। ऐसे ही हमें उंगली से दबा के रखना है और अंगूठे से। मैंने और भी यूज़फुल वीडियोस चैनल पर अपलोड करे हैं, अगर आपको वो भी देखना है तो चैनल पर जाकर देख सकते हो आप। बहुत ही मैंने ज़रूरी tips on useful tips on दी हुई है सिलाई से रिलेटेड, तो आप देख सकते हो, जिससे आपको सिलाई करने में और भी इजी होगा। देखिए हमारी प्लेट्स बन चुकी हैं। अब हम दूसरे साइड भी पिन अप कर लेंगे।
कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे हम। और अब हम सिलाई लगाएंगे एक साइड की पिन हटाकर। अब हम दूसरे साइड की भी पिन हटा लेंगे। हमने सिलाई लगा ली है। अब हम जो ऊपर के साइड शोल्डर के पास आस्तीन आती है वहाँ पर हम प्लेट्स लगाएंगे। ये देखिए, इस प्रकार से हमें प्लेट्स लगानी है एक एक करके। तो हम डायरेक्ट मशीन पर ही लगाने वाले हैं। इसे हमें लगाते जाना है। आप प्रेस भी कर सकते हैं। प्रेस करने के बाद और भी इजी हो जाता है प्लेट्स लगाने में। एकदम आराम आराम से प्लेट्स लगानी है हमें। ऑर्गेन्जा कपड़े में थोड़ी दिक्कत आती है बनाते वक्त, पर बहुत सुंदर दिखाई देता है बनने के बाद। अब हम दूसरे साइड के तरफ का प्लेट्स लगा रहे हैं। अब हमने सारी प्लेट्स लगा ली है। अब हम इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे। मैंने प्रेस कर ली है, ये देखिए, जिससे अच्छे से सेट हो चुकी है प्लेट्स ऑन। अब हम इस आस्तीन को इस प्रकार से फोल्ड करेंगे और पिनअप कर लेंगे। अब हम आस्तीन के ऊपर पेपर से कटिंग करी हुई आस्तीन रखेंगे, ये देखिए, और हम कटिंग कर लेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसकी।
अब हमने कटिंग कर ली है, इसे हम ओपन करेंगे अब, और इसके ऊपर हम एक बार और सिलाई अच्छी लगा लेंगे। अब हम बॉर्डर इसके ऊपर अटैच करेंगे। ये बॉर्डर हम सेंटर में पिनअप कर लेंगे, फिर हम सिलाई लगाएंगे। अब हम सिलाई लगाएंगे। अब हम दाब सिलाई लगाएंगे बॉर्डर के ऊपर। अब हमने जो अस्तर की कटिंग करी थी उस अस्तर को हम आस्तीन के ऊपर रखेंगे। अब इसके ऊपर पूरे इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। मैंने सिलाई लगा ली है पहले ही, ये देखिए। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। देखिए बहुत ही सुंदर दिखाई दे रही है। यहाँ पर सेंटर में बीच में एक बटन लगाने वाली हूँ मैं। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.